गुद मर्निंग चिल्डरन आज हम आट में बटरफ्ला एंड फ्लावर्स का ड्राइंग बनाएंगे आपकी बुक में पेज नमबर ट्वेल पर यह ड्राइंग दिया है इसमें आपको ड्राइंग करने के बाद वाटर कलर से कंप्रिट करना है तो सबसे पहले हम यह नीचे ज और इसके उपर राउंड वाला फ्लावर है ऐसे ऐसे और यह राउंड वाला शेप है फ्लावर का ऐसे ऐसे और एक फ्लावर यहांसे शुरू होता है यह एक लाइन ऐसे गई और एक लाइन ऐसे गई और यहांसे चोटा सा फ्लावर ऐसे ऐसे अब राउंड वाली प्तिया ऐसे ऐसे यह और एक पत्ता इदर से यहांसे निकलता है ऐसे अब इसके ओपर बटरफ्लाई बनाएंगे हम तो थोड़ा बड़ा बटरफ्लाई है तो उसका शेप हम बनाएंगे बीच में इसका सबसे पहले इसका फेश तो यह इसका फेश राउंड वाला और आगे इसकी दो आखे यह दो आखे आगे आगे निकलता है ऐसे यहां से बाड़ी का पड़ शुरू होता है ऐसे और यह पीछे का पॉर्शन ऐसे अब इसकी पंक बनाएंगे पंक यहां से निकलती है ऐसे और यह वाली पंक ऐसे गई ऐसे और एक पंक ऐसे गई ऐसे और यह यहां से यह पंक है थोड़ी छोटी बनानी पड़ेगी इसको तोड़ा नीचे से बनाएंगे इसको तोड़ा नीचे से बनाएंगे यहां दो आखे ऐगी ऐसे बाद में यह इसका बोड़ी का पार्स ऐसे और यह पीछे का पॉर्शन ऐसे आसे आसे अब इसकी पंक बनाएंगे ऐसे और यहां से यह लाइ निकले ऐसे ऐसे और वही से प्राइट साइड ऐसे और यह लाइन यह लाइन ऐसे गई ऐसे और यह आगे का इसके है ऐसे आगे का इसके है आगे अब इसके अंदर डिटेल करना है बटरफ्लाई के अंदर तो यह यह जो है एक डिजाइन ऐसे है यहां से ऐसे ऐसे डिजाइन है इसके बाद जुम्या आए बगल में ऐसे डिजाइन एक डिजाइन ऐसे गई ऐसे गई ऐसे ऐसे और दूसरे जो पंक है इसमें भी सेम डिजाइन ऐसे इस प्रकार सामने भी ऐसे डिजाइन है एक लाइन ऐसे गई और एक लाइन ऐसे गई यह लाइन ऐसे गई और एक लाइन ऐसे गई और यहाँ से यह डिजाइन ऐसे एक लाइन ऐसे गई दूसरी लाइन ऐसे गई तीसरी लाइन और फोट लाइन यह आगे की उसकी आखे है अब हमें इसके अंदर वाटर कलर से फिलप करना है यह डिजाइन वाटर कलर एप्लाइ करना है इसमें अगर आपके पास वाटर कलर नहीं है तो और जो भी कलर है उससे आप अपनी चोईस का कलर इसमें कर सकते हैं फ्लावर में रेड कर सकते हैं इसमें ग्रीन कलर दाएगा इस प्रकार से पूरा ड्राइंग कंप्लिक कर देना है यह हो गया बटरफ्लाइड फ्लावर्स